शनिवार को आठ बूंद तेल डाल दें इस जगह 800 गुना धन आएगा, यकीनन आएगा। करके देखिए उपाय और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में व्यूवर्स सब्सक्राइबर आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। आप यूँ ही तरक्की की सीढ़ियाँ चढ़ते रहें निरंतर। इसी ब्लेसिंग के साथ आज का वीडियो प्रारंभ करती हूँ। आइए आज का वीडियो शुरू करती हूँ। जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। मित्रों, शनि जो है तेल से जुड़ा हुआ है। तेल के जो भी उपाय शनिवार को किए जाएंगे वो आपके जीवन में भरपूर मात्रा में पैसा ही पैसा लेकर आएंगे यकीनन। और आठ का अंक शनि का ही है, तो आठ की संख्या में आप बूंदें टपकाएंगे। किस जगह टपकानी है, कैसे टपकानी है, वीडियो पूरा देखिए तब समझ में आएगी पूरी बात। ग्रंथों में भी इसका उल्लेख है कि शनि देव को तेल क्यों प्रिय है, ये कथा वर्णित है। एक बार शनि देव ने अपने मद में चूर होकर हनुमान जी के को युद्ध के लिए ललकारा था। प्रारंभ में तो प्रभु ने मना कर दिया, लेकिन उकसाने के बाद उन्होंने शनिदेव को अपनी पूंछ में लपेटकर सारे ब्रह्मांड के तीन चक्कर लगा दीजिए लगाए। शनिदेव का शरीर पहाड़ों से टकरा टकरा कर छिल गया और उन्होंने क्षमा भी मांगी। तब प्रभु हनुमान जी ने शनिदेव को मुक्त किया और अपने हाथों से शनिदेव के शरीर पर आए घावों की पीड़ा को कम करने के लिए या उससे मुक्त करने के लिए सरसों का तेल लगाया। तभी से शनिदेव को सरसों का तेल अति प्रिय है। इस प्रकार की कथा वर्णित है और आपको जाननी ज़रूरी है। हमारे सौर मंडल में शनि का स्थान एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेनेट के रूप में है। ये मंद गति का प्लेनेट है और शनि शनि चलने वाला है। गोचर में तीसरा और छठा ग्यारहवां शनि प्राय शुभ होता है और चौथा, आठवां, बारहवां खराब होता है। जन्म राशि से प्रथम स्थान में अगर शनि आता है तो रोग और कष्ट देता है। दूसरे भाव में आता है तो आर्थिक हानि कर कराता है। गोचर में तीसरे स्थान पर चंद्र से आता है तो आर्थिक लाभ और पुरुषार्थ में वृद्धि करता है। चतुर्थ स्थान में शत्रु कष्ट परेशान करते हैं। पंचम स्थान में आर्थिक हानि होती है। षष्ठम स्थान में आर्थिक लाभ, प्रत्येक क्षेत्र में उन्नति होती है। सप्तम में शनि अनिष्टकारी होता है। अष्टम में शनि शारीरिक कष्ट देता है। नवम में शनि आर्थिक हानि देता है। दशम में शनि मानसिक कष्ट देता है और एकादश स्थान में चंद्र से शनि होता है तो आर्थिक लाभ आपको देता है और द्वादश स्थान में शनि गोचर में आता है तो आपको आर्थिक हानि देता है।
अगर कुंडली में शनि बलवान हो तो उनकी कृपा से व्यक्ति विशिष्ट लोकप्रियता को प्राप्त करता है और सार्वजनिक जीवन में उसे समृद्धि प्राप्त होती है। अगर शनि अशुभ हो तो रोग इत्यादि बहुत परेशान करते हैं। शनि वैसे स्वराशि में यानी मकर और कुंभ में बली होता है। अपनी उच्च राशि तुला में भी बली होता है। शनिवार को आपको शनि नमस्कार मंत्र अवश्य जपना चाहिए। ये इस प्रकार है। नीलांजन समाभासम रविपुत्र यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनिश्चरम। ये आपको जपना चाहिए। दूसरा मंत्र भी बताते बताते हैं जो शनि नमस्कार मंत्र ही है। सूर्य पुत्रो दीर्घ देहो विशालाक्ष शिवप्रिय मंदाचार प्रसन्नात्मा पीड़ा हर्तु मे शनि। इस, ये मंत्र आपको जपना चाहिए। शनि का एकाक्षरी बीज मंत्र भी आप शनिवार को जप सकते हैं। ओम शम शनिश्चराय नमः। ये शनि का एकाक्षरी मंत्र है। शनि गायत्री भी आपको पढ़ना चाहिए। ओम भग भवाय विद्महे मृत्युरूपाय धीमहि तन्नो शनि प्रचोदयात। शनि का तांत्रिक मंत्र इस प्रकार है। ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिये नमः। इन मंत्रों मंत्रों को जपने से आपको बहुत फ़ायदा होता है। इसके अतिरिक्त शनि के और भी मंत्र हैं, जैसे ओम मंदाय नमः, ओम सूर्य पुत्राय नमः, ओम श्राम श्रीम श्रूम शनिश्चराय नमः। ये जपने मात्र से ही आपको लाभ होने लगता है। शनिवार को नहाने के पानी में आठ बूंद तेल डालें और शनि देव का निरंतर जाप करते रहें। स्नान कंप्लीट कर कर दीजिए और आठ लोटे आपको डालने हैं। स्नान के पानी से आठ लोटे ही बड़े बड़े ले लीजिए, आठ लोटे ही आपको ढोलने हैं अपने शरीर पर। कैसी भी विकट परिस्थिति हो उसमें कमी आती है। अगर औषधि स्नान करते हैं शनिवार को तो आपको शनिकृत रोग परेशान नहीं करते और शनि के अशुभ प्रभाव में भी कमी आती है। औषध स्नान के रूप में आपको लोध लेना चाहिए, थोड़ी सी सौंफ ले लीजिए, काले तिल, खस, ये लेने से आपको लाभ मिलता है। सरसों का चूर्ण भी आप ले सकते हैं। शनिवार को आठ बूंद तेल आपको टपकाना है। कहाँ टपकाना है? वेस्ट दिशा में आपको टपकाना है। और वेस्ट दिशा में अगर आप, क्योंकि शनि की दिश, दिशा होती है वेस्ट दिशा, और तेल, तिल के तेल में सरसों का तेल मिक्स करना है और उसमें थोड़ा सा जायफल घिस के डालना है और भृंगराज डालना है।
और ये तेल आपको छिड़कना है, आठ बूंद तेल अपने वेस्ट दिशा में। शनिदेव का निरंतर जाप करते हुए आपके सभी कष्ट मिट जाएंगे। शनि की शांति के लिए दान का भी विधान है। अगर आप तेल का दान करते हैं, 800 ग्राम तेल का दान करते हैं तो आपको 800 गुना अधिक धन की प्राप्ति होती है। अगर आप 800 ग्राम काली उड़द दान करते हैं, सरसों का तेल 800 ग्राम दान करते हैं, आठ स्टील के बर्तन दान करते हैं, आठ मीटर काला कपड़ा दान करते हैं, नमक की आठ थैलियां दान करते हैं तो आपको ज़बरदस्त लाभ होता है। आठ लोहे की कीलों का भी आप दान कर सकते हैं और दक्षिणा में आठ रुपये रखकर दान करें, आपको ज़बरदस्त लाभ होने लगेगा। तो I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आते हैं तो हमारे चैनल डॉक्टर उमाश्री को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ बात होती है ज्योतिष तंत्र मंत्र वास्तु की, पूजा पाठ की और निरंतर जानकारी देती रहती हूँ आपकी भलाई के लिए। आप हमसे परामर्श लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। हमें 25 साल का अनुभव है, हमारे इस अनुभव का लाभ उठाने के लिए संपर्क करिए। सभी सर्विसेज।